तो गाइज अपने फेवरेट ई स्पोर्ट्स प्लेयर्स को कॉम्पिटिटिव खेलते देख तुम्हें भी कभी कभी लगता होगा कि यार मुझे भी एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर बनना है, मुझे भी कॉम्पिटिटिव में जाना है, लेकिन तुम्हें पता नहीं होता है कि यार मुझे क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी पड़ेंगी जिनसे मैं ना एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर बन सकता हूँ। तो गाइज यहाँ पे है ना इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि तुम्हें कॉम्पिटिटिव वाला जो सीन है ना वो कैसे ज्वाइन करना होता है, कैसे तुम्हें ई स्पोर्ट्स में घुसना होता है। तो गाइज ये सारी चीज़ों के बारे में हम आज बात करेंगे एंड ये वीडियो ना इस सीरीज का फर्स्ट वीडियो रहने वाला है। इसमें आज पांच टॉपिक्स है ना हम डिस्कस कर लेंगे। तो अगर तुम बिगिनर हो ना भाई तो तुम्हारे लिए बहुत काम की वीडियो रहने वाली है। एंड बाय the way जितने भी क्लिप्स तुम देखोगे ना यहाँ पे ये सारी कॉम्पिटिटिव की क्लिप्स रहने वाली है, ये मैच स्पेशली। और यहाँ पे है ना मैंने थर्टीन किल्स करे थे इस वाले कस्टम में, तो मजा आएगा तुम्हें, गेम प्ले इंटेंस होगा बहुत ज्यादा। बाकी शुरू करते हैं आज की वीडियो को without wasting any more time, let's get started. तो गाइस अगर सबसे पहले पॉइंट की बात करी जाए तो यहाँ पे है ना सबसे पहले तुम्हें टीम बनानी पड़ती है। अब तुम्हें पता होगा यार कॉम्पिटिटिव में है ना जो टीम्स आती है ना वो एकदम खतरनाक सिनर्जी वाली आती है, उन्हें कॉल्स देने की भी कभी कभी जरूरत नहीं पड़ती है, वो समझ जाते हैं अपने आप कि अभी मुझे क्या करना है, अभी मेरा टीममेट मुझे क्या बोलने वाला है। तो ऐसे में सबसे पहले तुम्हें ना चार बंदे ढूंढने पड़ेंगे जो तुम्हारे साथ हमेशा खेलने के लिए तैयार हो। एंड जब भी तुम क्लासिक्स भी खेल रहे हो, अगर सपोज करो तुम्हें अभी कस्टम्स नहीं खेलने हैं, तुम्हें पहले सिनर्जी बनानी है, तो तुम या तो या ना क्लासिक में रैंक पुश वगैरह कर सकते हो उन चार बंदों के साथ, तो तुम्हें एक आइडिया लगेगा कि हाँ यार इन बंदों के साथ मैं आगे कंटिन्यू कर सकता हूँ या फिर नहीं कर सकता हूँ। तुम्हें वहाँ पर जो सिनर्जी है ना अपनी उसका पता चल जाएगा। तो ऐसे में चार बंदे सबसे पहले तुम्हें ढूंढ लेने हैं और उनके साथ तुम्हें खेल के देखना है। अगर तुम्हें मजा आता है, तुम्हें लगता है कि हाँ यार ये बंदा कॉल वगैरह सही सुनते हैं, तो तुम्हें उनके साथ स्टिक करना चाहिए और ऐसे में बन जाती है तुम्हारी एक टीम। अभी गाइस तुम्हारी सिनर्जी वगैरह टीम वगैरह तुम्हारी सब एकदम बढ़िया बन चुकी है, तुम्हें लगता है कि हाँ तुम अभी साथ में अच्छा खेल रहे हो। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आता है तुम्हें कस्टम साथ में खेलना, टूर्नामेंट्स के लिए रजिस्टर करना। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती है, तुम या तो इंस्टाग्राम पेजेस पे जा सकते हो, वहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें होती है टूर्नामेंट ज्वाइन करने के लिए, तो तुम वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो, या फिर तुम्हें कोई ना कोई है ना ज़रूर से मिल जाएगा जो है ना कस्टम्स वगैरह करवाता होगा, तो तुम वहाँ पे जाके रजिस्टर कर सकते हो अपनी टीम के साथ। एंड वहाँ पे जो तुम्हें पता चलेगा ना यार तुम कैसा खेल रहे हो साथ में, वो चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर वहाँ पे तुम अच्छा परफॉर्म करते हो ना तो तुम्हारी टीम है ना बढ़िया बनी है एंड तुम कंटिन्यू कर सकते हो। एंड ऐसे में तुम कस्टम्स में अगर अच्छा परफॉर्म करते हो, अच्छे टूर्नामेंट्स में तुम अच्छा परफॉर्म करते हो, तो वो तुम्हारे लिए आगे चल के बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। क्योंकि जब भी तुम आगे किसी अच्छे टूर्नामेंट में जाओगे ना तो तुम ये टूर्नामेंट जो भी जीते हो ना इनका तुम अचीवमेंट गिनवा सकते हो उनको कि हाँ यार हमने ये टूर्नामेंट खेला था, यहाँ पे हमने जीता था, या फिर जो भी तुम्हारी प्लेस आई थी अच्छा खेला था हमने। तो वो सारी चीज़ें दिखा के है ना तुम अच्छी खासी है ना कोई टूर्नामेंट में रजिस्टर कर सकते हो। एंड वहाँ पे भी अगर तुम ये चीज़ करते हो तो ये सेम चीज़ है ना फॉलो होते जाती है एंड तुम ऐसे धीरे धीरे है ना अचीवमेंट्स अपनी बढ़ाते जाते हो एंड अचीवमेंट्स बढ़ जाती है ना गाइस, तो तुम्हें ना ज़्यादातर जो अच्छी अच्छी टीम्स के साथ है ना खेलने का मौका मिलता है। लाइक जितने भी तुम T one T two teams देखते हो ना उनके साथ खेलने का तुम्हें मौका मिलता है एंड वहाँ पे होती है तुम्हारी अच्छी खासी और भी ज़्यादा प्रैक्टिस। तो गाइस अब जैसे ही तुम अच्छी टीम्स के साथ में खेलना शुरू करते हो तब तुम्हें पता चलता है कि यार तुम कहाँ पे स्टैंड करते हो। अगर तुम अच्छा नहीं खेल पाते हो तो तुम्हें वहाँ पे अपनी जो कमियाँ है ना वो ढूंढनी पड़ेगी, क्योंकि वहाँ पे छोटी छोटी चीज़ों का तुम्हें ध्यान रखना होता है। सपोज करो तुम्हारी जो भी राइवल टीम्स है वो कहाँ पे उतर रही है, उनका ड्रॉप लोकेशन क्या है, उनका रोटेशन क्या होता है। तो एज अ आईजीएल जो भी तुम्हारी टीम का आईजीएल है उसको देखना पड़ता है, सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है उन्हें।
तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो तुम्हें एक अच्छी टीम बनाते हैं। और गाइस इंडिविजुअल लेवल पे प्रैक्टिस करना है ना इस गेम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तुम्हें पता होगा अचानक से डीबीएस का मैटर चला था, डीबीएस लोग चलाने लग गए थे और जो भी लोग डीबीएस को अभी यूज़ कर रहे हैं ना वो बहुत अच्छा यूज़ कर रहे हैं। तो तुम्हें अप टू डेट रहना पड़ता है, तुम्हें अपना जो इंडिविजुअल ग्राइंड है ना जो तुम अकेले अकेले करते हो प्रैक्टिस ट्रेन ग्राउंड वगैरह में जाके, वो तुम्हें रेगुलरली करते रहने पड़ती है। एंड गाइज अगर तुम में से एक भी बंदा है ना अपनी प्रैक्टिस टाइम से नहीं कर रहा है ना, वो चोक कर रहा है कहीं ना कहीं, तो उसकी वजह से तुम्हारी जो पूरी टीम है ना वो है ना दिक्कत में आ सकती है। तो ऐसे में ना ग्राइंड है ना तुम चारों बंदों को लगातार करते रहना पड़ेगा। तो गाइस अभी बात कर लेते हैं सेल्फ इंप्रूवमेंट्स की। अब देखो ये तो मैंने तुम्हें बता दिया कि तुम्हें प्रैक्टिस वगैरह डेली करनी पड़ेगी, लेकिन गाइस साथ ही साथ है ना तुम्हें जो अपना गेम प्ले है ना वो भी एनालाइज करना पड़ेगा। अब तुम्हारे गेम प्ले में ना देखो कोई ना कोई कमी सबके गेम प्ले में होती है। मेरे गेम प्ले में क्या है ना कि मैं जब भी कस्टम्स खेलता हूँ ना तो वहाँ पे मैं इतना ज़्यादा ना ओपन होकर नहीं खेल पाता हूँ जितना मैं ना क्लासिक में खेल पाता हूँ। और गाइज ये चीज़ है ना मुझे अपने बारे में पता भी है, तो इसीलिए ना मैं आजकल कस्टम्स वगैरह ना खेलने लग चुका हूँ। एंड यहाँ पे अच्छे खासी परफॉर्मेंस है ना तुम्हारे भाई की अब आने लगी है। तो जितना ज़्यादा मैं खेलूंगा ना उतना ज़्यादा है ना मैं खुलते जाऊँगा एंड यहाँ पे अच्छा परफॉर्म मैं करते जाऊँगा। तो वैसे ही ना तुम्हें खुद की जो कमियाँ है ना वो पता करनी है सबसे पहले, एंड तुम्हें उन चीज़ों को धीरे धीरे इंप्रूव करना पड़ेगा। एग्जाम्पल के लिए अभी मैं तुम्हें बताऊँ ना अगर, तो तुम्हें ना स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो तुम करोगे हमेशा, अगर तुम कस्टम्स वगैरह खेल रहे हो तो तुम रिकॉर्ड तो करते होंगे। तो ऐसे में ना तुम्हें वो गेम प्ले देखना है जहाँ पे भी तुमने चोक करी ना तुम्हें लगता है कि यार यहाँ पे मैंने कुछ ना कुछ तो गड़बड़ करी, मैं नॉक क्यों हुआ यहाँ पे। तो वो वीडियो देख के ना तुम्हें पता चलेगा कि यार यहाँ से अगर तुम पुश नहीं करते तो तुम शायद नहीं मरते, यहाँ से तुम अगर पीक ना करते तो शायद नहीं मरते। तो वो गेम प्ले को देखना है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तुम्हें ना सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी एंड आगे से उन मिस्टेक्स को करना है ना थोड़ा सा तुम्हें अवॉइड करना है। और गाइस अभी बात करते हैं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ की, जिसकी वजह से ना बहुत सारी टीम्स है ना वो साथ में ना ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाती है। तो गाइस देखो जब भी तुम किसी मैच में अच्छा परफॉर्म करते हो तो तुम्हें मोटिवेशन मिलता है, तुम बहुत अच्छा है ना सेलिब्रेट करते हो, तुम सोचते हो कि यार आज तो मज़ा आ गया। लेकिन जिस भी मैच में तुम अच्छा नहीं खेल पाते हो तो वहाँ पे ना तुम थोड़ा सा गुस्सा भी करते हो, अपनी टीममेट्स के ऊपर चिल्लाते भी हो। तो ऐसी जो चीज़ है ना रेज वाली चीज़ है वो तुम्हें ना भाई बिल्कुल ही अवॉइड करनी है। एंड अगर गाइस देखो तुम्हारा आज है ना किसी भी मैच में ना चोक हुआ है, तुमने है ना चार पांच मैचेस खेले, चार पांच मैचेस में तुम अच्छा नहीं खेल पाए, किसी ना किसी वजह से तुम मर गए, तो तुम में होगा क्या ना कि तुम है ना किसी ना किसी के ऊपर है ना ब्लेम डालोगे कि तू यहाँ से नहीं जाता तो शायद हम बच जाते, या फिर तुमने ना इसको मार दिया होता तो बच जाते। तो यहाँ पे ना ऐसी चीज़ें होने वाली है। तो मैं ना सजेस्ट करूँगा कि गाइस इन चीज़ों को अवॉइड करो, यहाँ पे ऐसी चीज़ें होती ही हैं और किसी ना किसी गलती से ना तुम मरने तो वाले हो, तो ऐसा तो होने वाला है। तो ऐसे में ना ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करो कि पॉजिटिव रहो, ज़्यादा ना सोचो मत, पिछला मैच हो गया अभी तुम उसका कुछ नहीं कर सकते हो, बस है ना सीख सकते हो कि हाँ यार ये गलती है ना मुझे नहीं करनी है अब, तो है ना वो चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करो। एंड है ना रेज वाले मोमेंट्स है ना भाई उनको बिल्कुल ही तुम्हें अवॉइड करना है। एंड ट्राई करो कि ना हर मैच में ना नई एनर्जी के साथ खेलो। तो ये चीज़ है ना गाइस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर तुम कस्टम्स नहीं भी खेलते हो ना, रैंक पुश वगैरह करते हो, तुम एक क्लासिक प्लेयर हो, अपनी टीम के साथ खेलते हो, तब भी तुम्हारे लिए चीज़ बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। सो या गाइस यार यहीं तक थी आज की हमारी ये वीडियो। अगर तुम्हें कॉम्पिटेटिव के ऊपर और भी वीडियोस चाहिए, तुम्हें ऐसी वीडियोस और चाहिए तो तुम मुझे कॉमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, love you guys, keep grinding.